हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा आठ का महान व्यक्तित्व पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ नौ पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है गोस्वामी तुलसीदास। तो आज हम लोग इस पाठ का सारांश देखेंगे। चलिए देखते हैं। इनका जन्म यमुना तट पर स्थित राजापुर चित्रकूट में हुआ। ये जो गोस्वामी तुलसीदास जी हैं, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो यमुना तट पर जो स्थित राजापुर चित्रकूट में है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। आगे देखते हैं, बचपन में ही इनके माता-पिता आत्माराम दुबे और माता हुलसी का देहांत होने पर इन्हें संत नरहरि दास ने अपने आश्रम में आश्रय दिया। देखिए दोस्तों, बचपन में ही इनके पिता आत्माराम दुबे अर्थात तुलसीदास के पिताजी का नाम आत्माराम दुबे और माताजी का नाम हुलसी था। इनका मृत्यु बचपन में ही हो गया था, ठीक है। जब तुलसीदास छोटे थे तभी इनके माता-पिता का देहांत हो गया। देहांत के बाद जो संत नरहरि दास हैं, उन्होंने अपने आश्रम में तुलसीदास को रहने के लिए दिया आश्रय, ठीक है। पंद्रह वर्ष तक अध्ययन करके ये राजापुर आए और रत्नावली से विवाह किया। देखिए पंद्रह वर्ष पूरे हो गए, ठीक है। इन्होंने बहुत ही अध्ययन किया था। फिर उसके बाद ये राजापुर आते हैं और रत्नावली नामक लड़की से विवाह कर लेते हैं। पत्नी की तीखी बातों से विरक्त होकर ये साधु वेश धारण करके श्री राम की भक्ति को समर्पित हो गए। जो इनकी पत्नी थी वो बहुत ही तीखी बातें बोलती थी, जिससे वो उससे दुखी हो गए और वे साधु का वेश धारण कर लिए और श्री राम के भक्त बन गए। आगे देखते हैं, भक्ति में लीन तुलसी को काशी में हनुमान और चित्रकूट में श्री राम के दर्शन हुए। जो भक्ति में लीन तुलसीदास जी हैं, उनको काशी में हनुमान जी के दर्शन हुए और चित्रकूट में श्री राम के दर्शन हुए। आगे देखते हैं, चित्रकूट में तुलसी अयोध्या आए। देखिए चित्रकूट से तुलसी अब कहाँ गए? तो अयोध्या। यहीं संवत सोलह सौ इकतीस ईस्वी में इन्होंने रामचरितमानस की रचना आरंभ की। देखिए दोस्तों, ये जो है तुलसीदास इन्होंने एक रचना अर्थात रामचरितमानस एक रचना लिखी। ये लिखना कब प्रारंभ किए थे? तो 1631 ईस्वी में, ठीक है। और कब खत्म करते हैं, आइए ये भी देखते हैं। यह दो वर्ष सात माह और 26 दिनों में संवत 1633 में पूरी हुई। देखिए दोस्तों, इसे पूरा करने में उनको कितना दिन लगा है? तो दो वर्ष सात महीना और 26 दिन अर्थात 1633 में इन्होंने उसे लिखकर पूरा किया। आइए देखते हैं जनभाषा में लिखी यह ग्रंथ। रामचरितमानस न केवल भारतीय साहित्य का बल्कि विश्व साहित्य का अद्वितीय ग्रंथ है। ये देखिए, रामचरितमानस है, यह केवल भारतीय साहित्य में नहीं बल्कि विश्व साहित्य का अद्वितीय अर्थात इसके जैसा कोई दूसरा नहीं है, ठीक है, रामचरितमानस जैसा। आगे देखते हैं, इसका अनुवाद अन्य भारतीय भाषाओं के साथ विश्व की अनेक भाषाओं में हुआ है। देखिए दोस्तों, ये जो है इसका अनुवाद भारतीय भाषाओं के साथ साथ विश्व के अनेक भाषाओं में भी हुआ है। रामचरितमानस में श्री राम के चरित्र का वर्णन है। रामचरितमानस में क्या है? तो श्री राम जी के चरित्र का वर्णन है। इसमें जीवन के सभी पहलुओं का नीतिगत वर्णन है। भाई का भाई के साथ, पति का पत्नी से, पत्नी का पति से, गुरु को शिष्य के प्रति, प्रजा का राजा से और राजा का प्रजा से कैसा व्यवहार होना चाहिए। देखिए दोस्तों, उसका सजीव चित्रण है। इसमें क्या होता है कि जैसे उसमें लिखा गया है कि भाई के भाई के साथ कैसा रहना चाहिए, इसके बारे में पति का पत्नी के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए और पत्नी को पति के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, गुरु को शिष्य के साथ कैसा प्रति होना चाहिए उनका प्रेम व्यवहार, और प्रजा का राजा से और राजा का प्रजा से कैसा व्यवहार होना चाहिए, इसके बारे में इन्होंने उसमें लिखा है। राम की रावण पर विजय इस बात का प्रतीक है कि अच्छाई की बुराई पर, सत्य की असत्य पर विजय होती है। देखिए, राम ने रावण को मारा, इस इसका यह प्रतीक होता है कि बुराई पे अच्छाई की जीत हुई, जो असत्य है उस पे सत्य की जीत हुई, ठीक है। आगे देखते हैं, तुलसी ने जीवन में सुख के लिए न्याय, सत्य और प्राणी मात्र से प्रेम को अनिवार्य माना है। देखिए दोस्तों, तुलसी जी ने क्या कहा है कि जीवन में सुख के लिए न्याय, सत्य और प्राणी मात्र से प्रेम अनिवार्य माना है इन्होंने, ठीक है? अर्थात न्याय और सत्य और प्राणी मात्र से प्रेम करना चाहिए। आगे देखते हैं। तुलसी ने रामचरितमानस जीवन की अनेक समस्याओं का समाधान प्रस्तुत किया है। देखिए, तुलसीदास जी हैं, वो रामचरितमानस के जीवन के अनेक समस्याओं का समाधान उसमें लिखा है। आगे देखते हैं। इसके अलावा तुलसी ने अन्य ग्रंथ जैसे विनय पत्रिका, कवितावली, दोहावली व गीतावली आदि भी लिखे। रामचरित मानस को छोड़कर उन्होंने विनय पत्रिका लिखा है, कवितावली लिखा है, देहा दोहावली भी लिखा है और गीतावली भी लिखा है। आगे देखते हैं। तुलसीदास समन्वयवादी थे, बड़े विद्वान और कवि अब्दुल रहीम खान खाना जो तुलसी के मित्र थे। तुलसी के मित्र कौन थे? तो अब्दुल रहीम खान खाना। उनकी प्रशंसा में लिखे हैं। क्या देखिए, जो अब्दुल रहीम खान खाना जी तुलसी जी के दोस्त हैं, उन्होंने क्या लिखा है उनकी प्रशंसा में कि गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सोसुत होए। तुलसीदास अपने अंतिम समय में काशी में अस्सी घाट पर रहते थे। ठीक है, पहले तो उनकी प्रशंसा में उनके मित्र ने उन क्या लिखा है कि गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सोसुत होए। फिर क्या होता है कि तुलसीदास जब अंतिम समय में थे तो वो काशी के अस्सी घाट पे रहते थे। वहीं इनका देहवास संवत 1680 में हुआ। तुलसीदास का मृत्यु कब हुआ था? तो संवत 1680 में। भक्त व साहित्यकार तुलसी हिंदी भाषा के अमूल्य रत्न हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।